अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube। आज के इस lecture में हम chapter number 1 biology topic है हमारे पास Mustard Plant। Mustard Plant यानी कि सरसों का पौधा, ठीक है। Brassica campestris is commonly known as mustard plant and locally it is called सरसों। तो मस्टर्ड का जो साइंटिफिक नेम है वो है ब्रासिका कैम्पेस्ट्रिस और लोकली यानी कि हम पाकिस्तान में Urdu में इसे कहते हैं सरसों, ठीक है। It is multicellular and cultivated in winter season. तो मस्टर्ड का प्लांट जो है, ये सरसों का जो पौधा है, ये मल्टी सेलुलर है यानी कि बहुत सारे सेल से मिलकर बनता है और काश्त किया जाता है विंटर के सीज़न में, सर्दी के मौसम में। The leaves of this plants are use as vegetable while seeds are use for oil extraction. अब इस पौधे के जो लीव्स हैं यानी कि पत्ते जो हैं उससे वेजिटेबल के तौर पे, जिससे बहुत ही मशहूर डिश है सरसों का साग बनाया जाता है, ठीक है। और इसके जो बीज होते हैं, सीड्स होते हैं, वो ऑयल निकालने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिसे सरसों का तेल कहते हैं। The length of this plant is 1 to 1.5 metre. अब इस प्लांट की जो लेंथ होती है वो 1 से लेकर 1.5 मीटर के दरमियान होती है। A plant has two parts, the vegetative part which consists of root, stem and leaves. यानी कि दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट है वेजिटेटिव यानी जो कि हम इस्तेमाल करते हैं खाने में, रूट होती है जिसमें स्टेम होती है और लीव्स होते हैं, and reproductive part which consist of flowers. अब रिप्रोडक्टिव पार्ट भी होता है जो कि फ्लावर में होता है। Each flower is yellowish in colour and produce seeds, ठीक है। तो फ्लावर में बेसिकली क्या होते हैं, सीड्स होते हैं और सीड्स जो है वो रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वही सीड्स हम ज़मीन में फिर से बोकर उससे एक नया पौधा उगा सकते हैं। तो ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है फ्लावर है हमारे पास येलो कलर का। इसके बाद फ्लावर बड यानी कि जो कोंपल होती है, फूल जब बनता है, फूल के खिलने से पहले वो एक कोंपल होती है, कली होती है, तो फ्लावर बड है यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर ये है फ्रूट, ठीक है, फ्रूट भी होता है, किसी भी फल में फ्रूट भी पाया जाता है, पत्ते होते हैं, फ्रूट होता है, फूल होता है, तना होता है, ठीक है। इसके बाद यंग लीव है, इसके बाद है हमारे पास रूट जो कि जड़ कहलाती है, स्टेम, तना, और ओल्ड लीफ यानी कि जो पत्ते पुराने हो गए हैं वो ओल्ड लीफ, यंग लीफ यानी कि जो नए पत्ते हैं, ठीक है। तो ये था सरसों का पौधा, ठीक है। इसके बाद है frog. Rana tigrina is a scientific name of spotted frog found commonly in our region. It is multicellular animal. It lives in both water as well as on land. Its body is divided into head and trunk. There is no neck. Its body is made of organ system with different organs. All organs are made of different tissues such as epithelial, glandular, muscular, nervous, etc. Frog lives near ditches, pools, ponds, stagnant streams and slow moving rivers. It feeds on small insects. तो Frog जो है, जो जिसे हम मेंढक कहते हैं, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है राना टिग्रिना और जो कि कॉमनली हमारे इलाकों में पाए जाते हैं। Frog जो है वो एक मल्टी सेलुलर एनिमल है, यानी कि ये भी बहुत सारे खलियों यानी कि बहुत सारे सेल्स से मिलकर बना होता है। अब ये पानी में भी रहता है और खुश्की पर ज़मीन पे भी रह सकता है। इसकी जो बॉडी है वो डिवाइड हुई भी होती है हेड में और ट्रंक में, ठीक है, यानी कि एक सर होता है इस एक और बाकी इसकी जो बॉडी होती है वो trunk. There is no neck, यानी कि मेंढक में जो है वो नेक नहीं होती। इसकी बॉडी जो है वो डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम से मिलकर बनी होती है, यानी कि बहुत सारे ऑर्गन्स पाए जाते हैं। जो भी तमाम ऑर्गन्स होते हैं वो के टिश्यू पे बेस होते हैं, डिफरेंट टिश्यू पे, जो कि वो टिश्यूज़ हैं epithelial, glandular, muscular and nervous tissue. Frog जो है वो पूल्स में, तालाबों में खड़ा हुआ पानी होता है या फिर स्लो मूविंग रिवर यानी कि जो आहिस्ता बहने वाला दरिया होता है वहाँ पर पाए जाते हैं और ये कीड़े मकोड़े खाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक्टिविटी दी हुई है identification of organs and organ system in dissected frog, जो कि आपकी टीचर आपको साइंस लैब में करवाएंगी, तो ये एक्टिविटी हम यहाँ पर स्किप करते हैं। तो ये था आज का lecture जिसमें हमने Mustard Plant और Frog के बारे में पढ़ा और उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा। अगर lecture हेल्पफुल रहा हो तो आपने इसे लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पे न्यू हैं तो Subscribe किए बगैर मत जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।